Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज हम लोग सिनोनिम का Part-5 करने जा रहे हैं, जैसा कि आप सभी अपने सामने देख ही सकते हैं। पार्ट 1 2 3 4 मैंने ऑलरेडी बना दिया है, होप आपने वो वीडियो देख लिया होगा। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम हम अपना सिनोनिम का Part-5 करते हैं और देखते हैं कि हमारा पहला वर्ड क्या है। देखिए, पहला वर्ड दिया है इम्पेडिमेंट। इम्पेडिमेंट का मतलब होता है हिंड्रेंस, रुकावट, रास्ते की अड़चन, ऑब्स्टिकल, इसे ही हम बोलेंगे इम्पेडिमेंट। तो यहाँ पे जो इसका सिनोनिम हो जाएगा सही, वो हो जाएगा ऑप्शन डी ऑब्स्ट्रक्शन, क्योंकि ऑब्स्ट्रक्शन का मतलब भी होता है अड़चन या फिर रास्ते की रुकावट। तो होप आपको इम्पेडिमेंट का मीनिंग क्लियर है और इसका सिनोनिम हो जाएगा option D obstruction. Option A देखिए, क्लियर। क्लियर का मतलब होता है easy to see and understand, जो आसानी से देखा या समझा जा सके उसे ही हम बोलते हैं clear. Option B is ailment. Ailment का मतलब होता है any illness that is not very serious, कोई ऐसी बीमारी जो बहुत ज़्यादा गंभीर ना हो उसे बोलेंगे ailment. Option C is incapable. Incapable का मतलब होता है not able to do something, जो कुछ करने के योग्य ना हो, जो कुछ काम करने में असमर्थ हो उसे बोलेंगे इनकैपेबल। तो होप आपको सारे वर्ड्स के मीनिंग क्लियर है। इम्पेडिमेंट का सही सिनोनिम हो जाएगा option D obstruction, which means hindrance. Next word है पोच। पोच का मतलब होता है टू हंट एनिमल्स इलीगली, जानवरों का गैर कानूनी ढंग से शिकार करना, इसे बोलेंगे पोच। अब इसका जो सही सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी हंट, क्योंकि हंट का मतलब भी होता है शिकार करना। अब ऑप्शन ए देखिए, कैच। कैच का मतलब होता है पकड़ना, थामना। ऑप्शन बी हंट जो मैंने आपको बता दिया, शिकार करना। Option C is preach. Preach का मतलब होता है to give a sermon on a religious subject, किसी धार्मिक विषय पर प्रवचन या फिर उपदेश देना, इसे बोलेंगे प्रीच। और option D is plunder. Plunder का मतलब होता है जनरली जो युद्ध और दंगे होते हैं उन दंगों में सामान को लूटना, इसे बोलेंगे प्लंडर। तो होप आपको सारे वर्ड्स के मीनिंग क्लियर है। Poach which means to hunt animals illegally, इसका जो सही सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा option B hunt. Next word है इन्फ्यूरिएट।
इन्फ्यूरिएट का मतलब होता है to make somebody very angry, किसी को बहुत ज़्यादा क्रोधित करना, बहुत ज़्यादा गुस्सा दिलाना, ये मतलब हो जाएगा इन्फ्यूरिएट का। और इसका जो सही सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी एनरेज, क्योंकि एनरेज का मतलब भी होता है किसी को बहुत ज़्यादा क्रोधित करना, गुस्सा दिलाना। ऑप्शन ए देखिए बर्न, बर्न का मतलब तो आप सभी जानते ही हैं, जलाना। Option B is disgrace, disgrace का मतलब होता है डिसऑनर। इट मीन्स जब आप कुछ, अ, बहुत ज़्यादा गलत काम करते हैं, आपके कैरेक्टर की वजह से, आपके व्यवहार की वजह से लोग आपका सम्मान करना बंद कर देते हैं, है ना। तो loss of reputation due to dishonourable action, इसी को हम बोलेंगे disgrace. Option C is threaten. Threaten का मतलब होता है इच्छित काम न करने पर धमकी देना। जब कोई आपकी पसंद से, आपकी इच्छा से काम ना करे तो उसको धमकी दोगे, इसी को बोलेंगे थ्रेटन। फॉर एग्जाम्पल जनरली ये भाई बहन के बीच में बहुत होता है ना, भाई को कुछ बोला करने के लिए अगर उसने बात नहीं मानी तो फिर धमकी दोगे, पापा को बता दूंगा, कंप्लेन कर दूंगा, इसी को बोलते हैं थ्रेटन। ऑप्शन डी एनरेज, जिसका मीनिंग मैंने आपको बता ही दिया है कि to make somebody very angry. तो इन्फ्यूरिएट का मीनिंग भी पता है, उसका synonym option D enrage. Next word देखते हैं लाउजी। लाउजी का मतलब होता है वेरी बैड और अनप्लेजेंट, मतलब बहुत ज़्यादा बुरा। अब इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी ऑफुल, क्योंकि ऑफुल का मतलब भी होता है वेरी बैड, बहुत ज़्यादा बुरा या फिर अनप्लेजेंट। अब ऑप्शन ए देखिए अनबेरेबल। अनबेरेबल मीन्स असहनीय, टू पेनफुल टू एक्सेप्ट, इतना ज़्यादा दर्दनाक है कि उसको सहन नहीं किया जा सकता, इसे ही बोलेंगे unbearable. Option B awful which means very bad और अनप्लीजेंट, बहुत ज़्यादा बुरा। Option C is loose. Loose means जिस पे कोई बंधन ना हो, बंधन मुक्त, फ्री, एकदम खुला, उसे बोलेंगे loose. Option D is stinking. देखिए स्टिंकिंग का मतलब होता है having very strong and unpleasant smell, दुर्गंध होना, भयंकर दुर्गंध होना, इसे बोलेंगे स्टिंग, स्टिंकिंग। तो होप आपको लाउजी का मीनिंग क्लियर है, विच मीन्स वेरी बैड और अनप्लेजेंट, बहुत बुरा। इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा awful, option B. Next word देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है प्रॉडिगल। देखिए प्रॉडिगल का मतलब होता है स्पेंडिंग मनी फ्रीली, है ना। जो धन होता है, पैसा होता है, उसको फ्रीली खर्च करना, मतलब जरूरत नहीं है उससे ज़्यादा उसको पैसे को खर्च करोगे, उसे बोलेंगे प्रॉडिगल। तो इसका जो सही सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी वेस्टफुल, क्योंकि वेस्टफुल का मतलब भी होता है कि ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा करना, बहुत ज़्यादा खर्चीला। तो prodigal which means spending money freely, इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी वेस्टफुल। और ऑप्शन ए देखिए ह्यूज, ह्यूज का मतलब होता है वेरी बिग, विशाल।
Option B is prodigious. Prodigious का मतलब होता है वेरी लार्ज और पावरफुल, जो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो, बहुत बड़ा हो, उसे बोलेंगे prodigious. Option C is enormous. Enormous का मतलब होता है वेरी बिग और वेरी ग्रेट, जो बहुत ज़्यादा महान हो, बहुत ज़्यादा बड़ा हो। तो देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं ऑप्शन ए बी सी ये आपस में एक दूसरे के सिनोनिम ही बन रहे हैं, क्योंकि इन सब का मतलब ही बहुत बड़ा, विशाल, बहुत महान ही निकल रहा है। और यहाँ पे जो प्रोडिगल दिया है आपको, which means spending money freely, पैसे को बहुत ज़्यादा खर्च करना, ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करना, उसका सिनोनिम हो जाएगा ऑप्शन डी वेस्टफुल। तो फ्रेंड्स, ये आज मैंने कुछ वर्ड्स आपके साथ डिस्कस किए, इनके मीनिंग आपको बताए और इनके सिनोनिम क्या हो जाएंगे ऑप्शंस में से वो मैंने आपको बताया। होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, अपने मैक्सिमम कॉन्टैक्ट्स के साथ इसको शेयर कीजिए और अगर स्टिल चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे मैं आपके लिए अच्छा शो और लेकर आऊँगी, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.